Hello everyone, this is Diksha Rathour and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इसमें हम UPTET 2021 का जो syllabus है वो हम एनालाइज कर लेते हैं। देखिए, कभी भी जब हम एग्ज़ाम की, किसी भी एग्ज़ाम के जब हम प्रिपरेशन करते हैं तो उसका हम सबसे पहले syllabus जानते हैं, उसके बेस पर ही हम अपनी तैयारी शुरू करते हैं। और जैसे कि notification आ चुका है, आपका जो UPTET 2021 का जो एग्ज़ाम है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को जो कंडक्ट कराया जाएगा UPTET, अ, सरकार के द्वारा, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या-क्या पढ़ना है तो वो आप देख लीजिए, ठीक है। तो इसमें हम एनालाइज करेंगे ताकि आप जो है अच्छे से समझ के syllabus आप अपनी तैयारी शुरू कर सको, ठीक है। तो देखिए, आपको बेसिकली आपको पता है कि पेपर वन जो होता है वो भी वन फिफ्टी मार्क्स का होता है और पेपर टू भी वन फिफ्टी मार्क्स का होता है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे पेपर वन की। जो बच्चे जो हैं पेपर वन देना चाहते हैं, जो प्राथमिक स्तर के लिए होते हैं, यानी वन टू फिफ्थ के लिए, वन टू फिफ्थ क्लास के लिए पेपर वन होता है, जिसको हम कहते हैं प्राथमिक स्तर, ठीक है। सबसे पहले इसमें सेक्शन आता है बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ। तो इस जो हम सब्जेक्ट जो है इससे ना थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या-क्या पढ़ना है तो वो एक बार देख लीजिए। आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको टेलीग्राम पर ये जो है आपको मिल जाएगी ये पीडीएफ, आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले, अ, ये है बाल विकास में आपको क्या-क्या पढ़ना है, बाल विकास का अर्थ क्या है, क्या-क्या आवश्यकताएं हैं, अवधारणाएं आपको पढ़नी हैं, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषा विकास, अभिव्यक्ति क्षमता का विकास, सृजनात्मकता एवं सृजनात्मकता क्षमता का विकास। तो बाल विकास के बारे में आपको पढ़ने हैं और क्या-क्या फैक्टर इसको इफेक्ट करते हैं, हेरिडिटी, इन्वायरमेंट, ठीक है, ये सब आपको जो है अच्छे से पढ़ना होगा। इसके जो एमसीक्यूज़ हैं पहले आप Pedagogy अच्छे से पढ़िए, then इसके जो है आप क्वेश्चंस लगाइए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखिए, मॉक टेस्ट लगाइए, ठीक है। तो ये था बाल विकास। और फिर इसमें आपको पढ़ना है सीखने का अर्थ तथा सिद्धांत, ये आपको सभी को पढ़ना है। सीखने का क्या अर्थ है, क्या-क्या फैक्टर इफेक्ट करते हैं, क्या-क्या विधियां हैं, नियम सब बताने हैं, थॉर्नडाइक के सीखने के नियम, अधिगम में उनका क्या महत्व है, ठीक है। और ये जो थ्योरी है थॉर्नडाइक की, पावलोव की, स्किनर की, कोहलर, जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, ठीक है, ये सब जो थ्योरीज हैं ये लर्निंग के ऊपर दी गई है, ये सभी आपको कवर करनी है। सीखने का वक्र है ना, सीखने का वक्र है, अर्थ, आधार, सीखने में पठार, ये सब आपको जो है कवर करना है। और डियर, पेपर वन हो या पेपर टू, दोनों का जो सीडीपी सेक्शन है वो सेम ही है। पेपर वन का भी यही syllabus है और पेपर टू का भी यही syllabus है, ठीक है। थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। शिक्षण एवं शिक्षण विधियाँ, तो इसमें अर्थ देखना है, उद्देश्य है, सिद्धांत क्या क्या है, कौन कौन से फॉर्मूलाज हैं, कौन कौन सी प्रविधियाँ हैं, कौन कौन से उपागम हैं, और आधारभूत कौशल, ठीक है। और ये आपके सुपर टेट के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। तो ये जब आप कवर करोगे तो उसके साथ साथ आपकी सुपर टेट की भी तैयारी हो जाएगी। समावेशी शिक्षा यानी इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में आपको पढ़ना है, इसका क्या अर्थ है, पहचान और क्या-क्या प्रकार हैं, ठीक है, ये सब आपको कवर करना है। समावेशन के लिए आवश्यक उपकरण जो है, ठीक है, और टूल्स एवं तकनीकी, उनको पढ़ाने के लिए क्या-क्या हम मेथड्स यूज़ करेंगे, क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस देंगे, परामर्श, ये सब आपको कवर करने हैं, ठीक है। तो डियर ये जो है ये आप देख लीजिएगा, क्लियर है। समावेशी से रिलेटेड है, परामर्श में सहयोग देने वाले जो विभाग संस्थाएं हैं इनके बारे में आपको पढ़ना है। और बाल विकास में निर्देशन एवं परामर्श का महत्व, आगे आपको पढ़ना है अधिगम और अध्यापन, ठीक है, ये सब आपको कवर करना है कि बच्चे किस प्रकार सोचते हैं और समझते हैं, ठीक है, और बुनियादी प्रक्रियाएं, उनकी क्या कार्य नीतियाँ हैं, बच्चा जो है एक समस्या समाधान करता और वैज्ञानिक अन्वेषक के रूप में, बालकों में अधिगम की वैकल्पिक संकल्पना, ठीक है, उनकी बच्चों की त्रुटियों को सीखना, समझना, बोध और संवेदनाएं, प्रेरणा और अधिगम, अधिगम में योगदान देने वाले निजी एवं पर्यावरणीय कारक जो है, ये सब आपको कवर करना है पेपर वन पेपर टू दोनों के लिए। थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। अगला है हिंदी। हिंदी सेक्शन जो है, हिंदी में ग्रामर आपकी बेसिकली पूछी जाएगी। अपठित अनुच्छेद जो होते हैं, जो गद्यांश हैं आपके, स्वर व्यंजन, हिंदी ग्रामर पूछी जाएगी। कोई भी टॉपिक है, संधि, समास, ठीक है, अकर्मक सकर्मक क्रिया, ये सभी टॉपिक्स जो है काफ़ी मैंने बनाए हुए हैं, वो वीडियो आप देख लेना। तत्सम तद्भव जो है, समास, संधि, ठीक है डियर, ये सब आप देख लेना। और वैसे आपको ये सभी पढ़ने हैं टॉपिक, अच्छे से आपको ये कवर करने हैं। सपोज करो डियर, अगर आप जो है पहले पढ़ते नहीं हो, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करते हो, फिर आपके क्वेश्चन गलत हो जाएंगे जब तक आप उसको कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं करोगे, ठीक है। तो ये सब आपको कवर करने हैं। हिंदी ग्रामर क्योंकि जो है इसमें पूछी जाएगी। ये ध्वनियाँ, संयुक्ताक्षर, अनुशासिक ध्वनियों के प्रयोग से बने शब्द, सभी प्रकार की मात्राएं, विराम चिन्ह, विलोम, समानार्थी, तुकांत, अतुकांत, समान ध्वनियों वाले शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, वचन, लिंग, काल, प्रत्यय, उपसर्ग, तत्सम, तद्भव, देशज, लोकोक्तियाँ, मुहावरे, संधि, समास, अलंकार, कवियों और लेखकों की रचनाएं। ये भी डियर आपके पेपर वन के लिए भी इम्पोर्टेंट है और पेपर टू के लिए भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और इसमें ना Pedagogy सेक्शन भी इंक्लूड किया गया है क्योंकि अब की बार आपके UPTET में Pedagogy से भी क्वेश्चन आएंगे। अधिगम और अर्जन, भाषा अध्यापन के सिद्धांत, सुनने और बोलने की भूमिका, भाषा का कार्य, बालक इसे किस प्रकार एक उपकरण के रूप में प्रयोग करते हैं, मौखिक और लिखित रूप से विचारों के संप्रेषण के लिए किसी भाषा के अधिगम में व्याकरण की क्या भूमिका है, ठीक है, क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, भाषा की क्या-क्या कठिनाइयाँ हैं, ये लैंग्वेज से जो आपकी Pedagogy है ना, सब आपको जो है कवर करनी है। भाषा कौशल, ठीक है, भाषा के जो चार कौशल हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना और टीचिंग एड, ठीक है, ये सब आपको यहाँ पर पढ़ना है। इंग्लिश में भी सेम ही है डियर। इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है ना, जिसमें इंग्लिश ग्रामर पूछी जाएगी थर्टी मार्क्स की, ग्रामर सारी आपको कवर करनी है, unseen passage, sentences, subject and predicate, kinds of sentences, part of speech, kinds of noun, pronoun, adverb, adjective, verb, ये सब आपका इंग्लिश पोर्शन है। तो आप यहाँ से अच्छे से जो भी इंग्लिश ग्रामर पे पूछी जाती है ना, यहाँ आपको ये सब कवर करनी है, ठीक है। ये उर्दू का है, जिनकी लैंग्वेज उर्दू होगी ना, तो यहाँ मैं सिर्फ आपको शो कर देती हूँ, आपको यहाँ से देख लेना है कि क्या-क्या जो है आपके यहाँ से पूछे जाएंगे, ठीक है। ये संस्कृत है, जिनकी संस्कृत होगी लैंग्वेज, तो उनके लिए उनको क्या-क्या पढ़ना है। मैं स्क्रॉल कर रही हूँ, आप वीडियो को पॉज कर सकते हो और देख सकते हो, ठीक है, सेम ही होता है। और इसमें जो है Pedagogy सेक्शन भी पूछा जाएगा भाषा विकास के बारे में, ठीक है डियर। एक मिनट, हाँ जी, ये ऐसे। अब आता है गणित। देखिए गणित जो है पेपर वन का है, संख्याएं एवं संख्याओं का जोड़ घटाना, गुणा भाग, ये सब पढ़ना है आपको। एलसीएम, एचसीएफ, फ्रैक्शन, डेसिमल, एक एक नियम, प्रतिशत, लाभ हानि, साधारण ब्याज, ज्यामिति, धन, मापन, परिमिति, कैलेंडर, आंकड़े, आयतन, क्षेत्रफल, रेलवे या बस समय सारणी, आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण एवं निरूपण, डाटा हैंडलिंग। तो ये आपका मैथ्स का है। ये, ये टॉपिक जो हैं आपको अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं। अध्यापन संबंधी मुद्दे यानी Pedagogy सेक्शन भी इसमें पूछा जाएगा। थर्टी मार्क्स की आती है आपके मैथ्स से, पेपर वन में है ना, थर्टी मार्क्स के। तो ये सब आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। अगला जो है पर्यावरणीय अध्ययन। आपको पता है ईवीएस जो है आपके पेपर वन में पूछी जाती है, ईवीएस पेपर वन में पूछी जाएगी। इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, परिवार के बारे में, भोजन, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, आवास, पेड़ पौधों एवं जंतु, हमारा परिवेश, मेला, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्ति एवं व्यवसाय। UPTET में आपके जो जो मेला जो है फेयर इंपॉर्टेंट होंगे ना, उससे भी अब की बार आपके क्वेश्चन इसमें से बनेंगे। जल, यातायात एवं संचार, खेल एवं खेल भावना, भारत, नदियाँ, पठार, क्योंकि जियोग्राफी सेक्शन भी इसमें आएगा। हमारा प्रदेश, संविधान, ठीक है, ये सब पर्यावरण से रिलेटेड है। तो पर्यावरण में जो जो पूछे जाएंगे ना, ये सब आपको यहाँ से देख लेना है, ठीक है।
यहाँ आप देख सकते हो, सब सेक्शन आप यहाँ से देख सकते हो, राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय प्रतीक, मतदान, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये सब आपको यहाँ से पूछा जाएगा। अध्यापन संबंधी मुद्दे, Pedagogy सेक्शन भी आएगा पर्यावरण में, तो ये सब आपको क्लियर करना है, ठीक है। ये पेपर वन का था, थर्टी मार्क्स की आपकी ईवीएस आएगी, सीडीपी आएगा थर्टी मार्क्स का, Hindi language, English language, language जो भी होगा आपके थर्टी मार्क्स के आएंगे। मैथ से आएगा थर्टी मार्क्स और ईवीएस से आएगा थर्टी मार्क्स, टोटल हो गए वन फिफ्टी, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं डियर पेपर टू यानी उच्च प्राथमिक स्तर की। सेम syllabus था पेपर वन पेपर टू का, तो ये मैं आपको नहीं दिखाऊंगी, आप ये मैंने आपको पहले भी समझा दिया है। आगे देखिए, हिंदी का भी सेम है, इंग्लिश का भी सेम है, संस्कृत का भी सेम है, उर्दू जो भी आपका होगा वो सब आपका सेम है। अभी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जिनका मेन सब्जेक्ट गणित और विज्ञान है, उसमें से सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चन आपके आएंगे। प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर्स, पूर्णांक, वर्गमूल, घनमूल, सर्वसामिकीय, बीजगणित, बीजीय व्यंजकों का जोड़, घटाना, गुणा, भाग। सिक्स टू एट्थ का आपको एनसीईआरटी का या जो है जो UPTET का जो syllabus है ना, UP की जो बुक्स हैं, UP की जो मैथ्स की बुक है, वहाँ से आप पढ़ लेना, ठीक है। वहीं से आपको कवर करना है मैथ्स, तो ये सब आपको जो है कवर करना है मैथ्स के जो टॉपिक्स हैं, ठीक है। ये सभी मैथ्स के हैं। मेंसुरेशन, घातांक, वृत्त, ये सब जो है सिक्स टू एट्थ में जो जो आते हैं ना, वो सब आपको जो है पढ़ना है। बस यही syllabus है सिक्स टू एट्थ की क्लास की जो स्टूडेंट होंगे ना, उनका जो मैथ्स का है वो आप देख लेना, वही सब आपको जो है एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। अगला है अध्यापन संबंधी मुद्दे यानी Pedagogy सेक्शन भी आएगा। गणितीय तार्किक चिंतन की प्रकृति, पाठ्यचर्या में गणित का स्थान, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण, शिक्षण की समस्याएं। और ये विज्ञान से है, जिनका विज्ञान जो मेन होगा ना, क्योंकि गणित और विज्ञान से सिक्सटी मार्क्स के आपके आएंगे, तो ये आप देख लो एक बार, पढ़ लो, ठीक है, क्या क्या आपको पढ़ना है, ठीक है डियर। ये सब आपको कवर करना है। दैनिक जीवन में विज्ञान, महत्वपूर्ण खोज, मानव विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, रेशे के बारे में, संजीव निर्जीव, जंतु की संरचना, सूक्ष्म जीव, कोशिका से अंग तंत्र तक, किशोरावस्था विकलांगता, भोजन, स्वास्थ्य, स्वच्छता, फसल उत्पादन, नाइट्रोजन चक्र, जंतुओं में पोषण, पौधों में पोषण, जीवों में श्वसन, मापन, विद्युत धारा, ये सब आपको जो है वीडियो को पॉज कर लिया करो डियर, फिर आप स्क्रीनशॉट लिस्ट का ले सकते हो और फिर अपना जो है syllabus आप देख लीजिए क्या क्या आपको पढ़ना है।
ठीक है, ये सब है, विज्ञान का पूरा सिलेबस है, तो ये ध्यान से देख लीजिएगा। इससे एक्स्ट्रा में आप कुछ मत पढ़िएगा, सिर्फ यही टॉपिक आपको कवर करने हैं। ठीक है, अध्यापन संबंधी मुद्दे ये भी आपको पढ़ना है। ओके, अब ये आता है जिन स्टूडेंट का जो है हिस्ट्री यानी सामाजिक अध्ययन मेन है, सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चन उस, उसके जो है पूछे जाएंगे। तो ये इतिहास का सिलेबस है, इतिहास जानने के स्रोत, पाषाण काल संस्कृति, ताम्रपाषाणिक संस्कृति, वैदिक संस्कृति, छठी शताब्दी, भारत के प्रारंभिक राज्य, मौर्य साम्राज्य, मौर्य काल, गुप्त काल, राजपूताकालीन भारत, पुष्यपति वंश, ये सब आपको पढ़ना है, इतिहास का है। इस्लाम धर्म, दिल्ली सल्तनत, मुगल, यूरोपीय शक्तियों का भारत में आगमन, नवजागरण, स्वाधीनता आंदोलन, स्वतंत्र भारत की चुनौतियाँ। ये आपका सिविक्स आ गया, सिविक्स से आपको पढ़ना है हम और हमारा समाज, ग्रामीण और नगरीय समाज व रहन सहन, ग्रामीण व नगरीय स्वशासन, जिला प्रशासन, ये सब ईवीएस का सेक्शन है। नागरिक शास्त्र, तो ये आपको पढ़ना है। ठीक है, अगला है भूगोल, जियोग्राफी। तो जियोग्राफी भूगोल में जो जो टॉपिक आते हैं ना, ये देख लीजिए, सौरमंडल, मानचित्रण, उत्तर प्रदेश के बारे में यहाँ से पूछे जाएंगे। उत्तर प्रदेश में भारत में स्थान, राजनीतिक विभाग, जलवायु कैसी है वहाँ की, मृदा, वनस्पति, कृषि, खनिज उद्योग, वन्य जीव जो अभ्यारण्य है, ठीक है, ये सब आपसे पूछा जाएगा। वायुमंडल, जलमंडल, खनिज संसाधन, आपदा, ये सब आपका जियोग्राफी का सेक्शन है। पर्यावरण अध्ययन का ये, ठीक है, पर्यावरणीय अध्ययन का, तो ये भी आपसे पूछा जाएगा। प्राकृतिक संतुलन, संसाधनों का उपयोग, आपदाएं, अपशिष्ट, जनसंख्या वृद्धि और गृह विज्ञान से भी आपके जो हैं क्वेश्चन पूछे जाएंगे। स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, पोषण, खाद्य पदार्थों का संरक्षण, प्रदूषण, पाचन संबंधी रोग, सामान्य बीमारियां, गृह प्रबंधन, ठीक है, शारीरिक शिक्षा और खेल, शारीरिक शिक्षा, व्यायाम, योग एवं प्राणायाम, मार्चिंग, राष्ट्रीय खेल और पुरस्कार, ये सब जो है आपको कवर करना है। तो अभी से आप जो है पढ़ लीजिए। ठीक है, नशीले पदार्थों के दुष्परिणाम यानी ड्रग्स के बारे में, संगीत के बारे में, ये बहुत जो है आपको कवर करना है। ठीक है, उद्यान विज्ञान, फल संरक्षण, झाड़ियों के बारे में, फल, जलवायु विज्ञान, फसल चक्र, मिट्टी के बारे में, ठीक है, ये आप यहाँ देख सकते हो। अध्यापन संबंधी मुद्दे जो हैं यानी प्रोजेक्ट मूल्यांकन, ये सभी जो है आपको डियर क्या करने हैं, कवर करने हैं, क्योंकि Pedagogy सेक्शन भी पूछा जाएगा ना। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी।
तो देखिए, कक्षा फर्स्ट टू एट्थ की विस्तृत पाठ्यचर्या के लिए कृपया बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों का अवलोकन करें। यानी जो उत्तर प्रदेश की जो बुक्स होंगी ना फर्स्ट टू एट्थ क्लास की, वही आप पढ़ें, ठीक है, वो बहुत ही अच्छी बुक्स हैं, ठीक है डियर। तो इसके अलावा आप कुछ मत पढ़िएगा, इसी से ही आप कवर कीजिए, मॉक टेस्ट लगाइए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight two nine five zero two four three seven five पर यहाँ कांटेक्ट कर सकते हो, जो भी कुछ आपको पूछना है यहाँ पूछ सकते हो। ओके, तो हम अब इसकी जो है टॉपिक वाइज जो है कवर करेंगे, ठीक है, आपके सीडीपी सेक्शन को। तो मेरे साथ बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो टिल then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।